Hi, I am Sushmita Banerjee. आप उठने के बाद सुबह सबसे पहले जो करते हो ना, उसका इम्पैक्ट आपके पूरे दिन के ऊपर पड़ता है। और अगर आपको अपना पूरा दिन बेहतर बनाना है तो सबसे पहले अपने morning habits को चेंज करो। बहुत ही छोटी-छोटी चीज़ें हैं जो मैं आपको बताने वाली हूँ, लेकिन उनका इम्पैक्ट बहुत बड़ा है। और आज की video भी बहुत छोटी होने वाली है, तो video को अंत तक ज़रूर देखना। पिछली बार मैंने कुछ रिलेशनशिप टिप्स बताई थी, आप जाके देख सकते हो। तो चलिए आज का video स्टार्ट करते हैं। ओपन योर window. बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। आप जब सुबह सुबह अपना window खोलते हो ना, मानो आपकी अंधेरी सी ज़िंदगी में रोशनी आ गई। और ख़ासकर जिनको डिप्रेशन, एंजाइटी का प्रॉब्लम है, वो ये ज़रूर करे। drink. अब दारू पीने मत बैठ जाना, मतलब सुबह उठते ही एक ग्लास पानी पियो, या फिर आप चाहो तो ग्रीन टी या नॉर्मल टी, कॉफ़ी, जूस भी पी सकते हो। ये चीज़ आपके हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छी है। meditate. जितने भी बड़े-बड़े सक्सेसफुल लोग हैं ना, वो जितने भी बिजी हो, दिन में मेडिटेशन ज़रूर करते हैं, क्योंकि माइंड क्लियर होगा तभी तो आप ठीक से काम कर पाओगे ना। read. अभी कुछ लोग video छोड़ के भाग जाएंगे जिनको पढ़ाई से नफरत है। आप बुक्स को कितना भी नफरत कर लो, बुक्स आपको बेहद प्यार करती है। आप सुबह एक कोई भी अच्छी सी किताब, जैसे कि मोटिवेशनल किताब या न्यूज़पेपर पढ़ सकते हो। मेक योर routine. हम बहुत हड़बड़ा जाते हैं ना कभी-कभी, ये भी करना है वो भी करना है, कौन सा पहले करे कौन सा बाद में, हर एक चीज़ के लिए कितना टाइम ले, तो पूरा दिन ऐसे हड़बड़ा जाने से अच्छा है आप दिन में शांत होके सोचो और अपना पूरे दिन का routine बना लो। तो दोस्तों, आप इनमें से कोई भी एक, दो या सारे के सारे पॉइंट्स फॉलो कर सकते हो। और ये ट्राई करने के बाद आपके लाइफ में कैसी चेंज आई कमेंट में ज़रूर बताना, मुझे अच्छा लगेगा। और आखिर में यही बोलूँगी, बूंद बूंद से सागर बनता है, बूंद बूंद से सागर बनता है और छोटी-छोटी बेहतरीन आदतों से एक सक्सेसफुल इंसान बनता है। video हेल्पफुल लगी हो तो एक लाइक, कमेंट, शेयर और SUBSCRIBE कर देना। फिर मिलेंगे नेक्स्ट Tuesday और Saturday को। गुड बाय। और कमेंट में बताना आप अपने दिन की शुरुआत कैसे करते हो।